कस्टम विभाग ने गुरुवार को तड़के एयरपोर्ट पर सोना तस्करी के प्रयास को विफल करते हुए 34 लाख कीमत का माल जब्त किया है। प्राप्त जानकारी के अनुसार कतार एयरवेज की फ्लाइट क्रमांक क्यू आर पाँच सौ नब्बे से शारजाह से आया एक यात्री कमर के नीचे पेस के रूप में सोने की तस्करी करने की कोशिश कर रहा था। यात्री केरल का रहने वाला बताया गया। पिछले कई दिनों से शारजाह से आने वाले यात्रियों के जरिए सोना तस्करी की घटनाओं में बढ़ोतरी हुई है। केरल निवासी यात्री गुरुवार को पहली बार शारजाह से nagpur की यात्रा कर रहा था। वह सीमा शुल्क से बचने के लिए पेस के रूप में सोने की तस्करी करने की कोशिश कर रहा था, लेकिन nagpur हवाई अड्डे पर सीमा शुल्क विभाग के सतर्क अधिकारियों की नजरों से वह बच नहीं पाया। अधिकारियों द्वारा की गई प्रोफाइलिंग के बाद यात्री की संदिग्ध गतिविधियों को देखते हुए उसे पकड़ लिया गया। आरोपी के पास से पाँच सौ उनपचास ग्राम सोना मिला, जिसकी अनुमानित कीमत करीब 34 लाख रुपए है। यह कार्रवाई सीमा शुल्क आयुक्त संजय कुमार के निर्देशानुसार और अतिरिक्त आयुक्त पीयूष भाटी के मार्गदर्शन में nagpur कस्टम की air intelligence unit, air customs unit द्वारा की गई। टीम का नेतृत्व सहायक आयुक्त वी सुरेश बाबू ने किया। अंजुम तडवी ने मामला दर्ज किया। टीम में अधीक्षक प्रकाश कापसे, सुधाकर बारापत्रे, निरीक्षक कृष्णकांत धाकड़, शुभम पंथी कोरी व कांस्टेबल अनुराग परिकर शामिल थे। मामले में आगे की जांच जारी है। कैमरा पर्सन अखिलेश भारद्वाज के साथ अभिषेक पानसी की रिपोर्ट।